प्रधान मंत्री जी के मन की बात कार्यक्रम का दूसरा प्रधान मंत्री जी द्वारा लोगों के दिलों को छूने वाले बातों को प्रधान मंत्री जी मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से जिन मुद्दों को लोगों के बीच रखते हैं या सारी बाते भारतिय जन्मानस के करीब होता है प्रधान मंत्री जी के बोलने और करने में फर्क नहीं होता है प्रधान मंत्री जी जिन बातों को लोगों के बीच में रखते हैं धरातल पर भी दिखाए देता है यही कारण है कि ना केवल भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता है इस कारेकरम को ध्यान से सुनते हैं बलकि मन की बात कारेकरम को भारत के साधारन जन्दी उच्छा से एक एक बात प्रधान मंत्री जी का सुनते हैं आज माननिय प्रधान मंत्री जी जिस प्रकार से समाज के हर पहलूओं को छूने का प्रयास किया है वह सराहनिय है चाहे वह क्रिसी का छेत्र हो, चाहे कोरोना के विशय में हो या समाज में विभिन छेत्रों से प्रतीबासाली व्यक्तियों के द्वारा किये जा रहे मानव सेवा के लिए विभिन प्रयासों का शराहना हो तारीफे काबिल है प्रधान मंत्री जी के मन की बात कारेक्रम का हर एपिसोड पिछले कारेक्रम से अलग आकर्षक एवं उत्साह वर्धक होता है ग्यात इतिहास में इतना दिन सबसे लंबा एक कारेक्रम का लोग प्रियता का बना रहा हो इस बात का प्रमान है कि लोग प्रधान मंत्री जी के हर एक बात को विश्वास करते हैं और वर्तमान सरकार के कारे पद्धती पर भरोसा करते हैं भारतिय जन्तापाटी के कारे करता होने के नाते हम सभी को मानिय प्रधान मंत्री जी पर गर्व होता है और दल का नेत्रितो एक ऐसे विभूती के हाथ में है जिन पर लोग भरोसा करते हैं स्रीमंडल के द्वारा भारतिय जनतापाटी नेत्रितो के सरकार एवं यसस्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर भरोसा करने एवं मन की बाद कारेक्रम अपार सफलता पर प्रशन्नता व्यक्त किया इस कारेक्रम में जिला के वरिष्ट उपाध्यक सुकुमार सरखेल, जिला महामंत्री सुमित सरन, रंजीत प्रसाद यादव, अनूप पांडे, लखविंदर सिंग, अजय पांडे सहित कई कारेकर्ताओं ने आयोजी तस्थल पर कारेक्रम को सुना